अस्सलाम वालेकुम, welcome to Farheen cookings for you YouTube channel. आज मैं आपके साथ vegetable soup की रेसिपी शेयर करूंगी। तो इस रेसिपी को बनाना बहुत ही आसान है और ये काफ़ी ज़्यादा हेल्थी भी है। तो फिर चलिए देखते हैं इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। तो vegetable soup बनाने के लिए यहाँ पर मैंने कुछ वेजिटेबल्स लिए हैं। तो ये मैंने ली है बीन्स, जो कि मैंने फाई ली हैं और इसको मैंने बारीक चॉप कर लिया है। और यह है पत्ता गोभी और गाजर मैंने ली है एक छोटी साइज़ की, और ये मैंने ली है शिमला मिर्च। तो ये सारी सब्जियों को मैंने बारीक चॉप कर लिया है। आप इसके अलावा कोई और सब्ज़ी अपनी पसंद की इसमें ऐड कर सकते हैं। और ये है प्याज, जो कि मैंने आधी ली है, इसको भी मैंने बारीक चॉप कर लिया है। और काली मिर्ची का पाउडर मैंने लिया है हाफ़ टी स्पून। और ये मैंने पाँच से छः लहसुन की कलियाँ ली हैं चॉप की हुई। और नमक लेंगे हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो ये चीज़ें चाहिए हमें vegetable soup बनाने के लिए। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो हम एक पैन में ये वन टीस्पून घी को मेल्ट कर लेंगे। आप घी की जगह पर ऑयल या फिर बटर भी ले सकते हैं। देखिए ये घी अब मेल्ट हो चुका है, तो इसमें हम ये चॉप किया हुआ लहसुन ऐड कर देंगे। इसे हमें बस हल्का सा भून लेना है। लहसुन को हमें बहुत ज़्यादा सुनहरा होने तक नहीं पकाना है, बस ये हल्का सा फ्राई हो जाएगा तो इसमें हम ये प्याज ऐड कर देंगे। प्याज को भी हम बस फ्यू सेकंड्स के लिए फ्राई करेंगे और जैसे ही प्याज थोड़ी सी फ्राई हो जाएगी तो इसमें हम ये सब्जियां ऐड कर देंगे। तो अब ये प्याज थोड़ी सी फ्राई हो चुकी है तो इसमें हम ये बीन्स ऐड करेंगे, गाजर डालेंगे और ये पत्ता गोभी भी हम इसमें ऐड कर देंगे। तो ये शिमला मिर्च हम इसमें अभी नहीं डालेंगे, इसको हमें बाद में ऐड करना है। तो ये सब्जियों को हमें थोड़ा सा सौटे कर लेना है। गैस की फ्लेम हम मीडियम टू लो कर देंगे और ये सारी सब्जियों को हम थोड़ा सा भून लेंगे। तो इसी दौरान अगर आप चैनल पर मेरे पहली बार आए हैं तो चैनल को मेरे सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके ऑल पर क्लिक कर दें ताकि मेरी नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। तो ये सब्जियाँ सारी हल्की सी भून चुकी है, तो अब हम इसमें ये पानी ऐड करेंगे। पानी हम इसमें डालेंगे फाइव हंड्रेड एम एल। पानी आप अपनी मर्ज़ी से जैसा आपको soup चाहिए, पतला या फिर गाढ़ा, तो उस हिसाब से भी पानी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो पानी ऐड करने के बाद इसमें हम ये नमक भी ऐड कर देंगे। तो बस इसे थोड़ा सा मिक्स करेंगे और फिर इसे कवर कर देंगे और फिर इसे ढककर हम मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे पाँच मिनट के लिए पकाएंगे ताकि ये सब्जियां थोड़ी सॉफ्ट हो जाएं। सब्जियों को हमें बहुत ज़्यादा पकाकर सॉफ्ट नहीं करना है, इसमें हल्का सा क्रंच होना चाहिए, क्योंकि सब्जियां अगर बहुत ज़्यादा भी गल गई तो फिर soup में उतना अच्छा टेस्ट नहीं आ सकेगा सब्जियों का। तो अब पाँच मिनट हो चुके हैं, पाँच मिनट तक हमने सब्जियों को बॉईल कर लिया है। तो अब हम इसमें ये शिमला मिर्च भी ऐड कर देंगे। शिमला मिर्च को बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता पकने में, इसलिए हम इसे बाद में ऐड कर रहे हैं। तो अब हम इसे दोबारा कवर कर देंगे और इसे तीन मिनट के लिए पकाएंगे ताकि जो शिमला मिर्च है वो भी अच्छे से पक जाए। तो अब हम क्या करेंगे, एक छोटी सी प्याली में हम ये वन टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर ले लेंगे और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके इसका हम घोल तैयार कर लेंगे। इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से ताकि ये लम्स फ्री हो जाए।
तो तीन मिनट हो चुके हैं और ये जो शिमला मिर्च है ये भी पक चुकी है और सारी सब्जियों का फ्लेवर भी पानी में आ चुका है। और इस कॉर्नफ्लावर के घोल को हम soup में ऐड कर देंगे ताकि ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए। मिक्स कर लेंगे इसे अच्छे से और फिर इसमें ये काली मिर्ची का पाउडर भी ऐड कर देंगे। और दो से तीन मिनट इसे पकाने के बाद जैसे ही soup थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा तो गैस की फ्लेम हम ऑफ़ कर देंगे। तो लीजिए बनकर तैयार है हमारा vegetable soup. तो बहुत ही सिंपल और हेल्थी ये रेसिपी है, आप इसे डाइट में भी ले सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये हेल्थी soup की रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं किसी और रेसिपी के साथ। फरहीन को दीजिए इजाज़त। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।